नमस्कार, आप देख रहे हैं DDNews का विशेष सांकेतिक भाषा समाचार। आपके साथ मैं हूं पराक्रम सिंह शेखावत और मेरे साथ हमारी सांकेतिक भाषा की सहयोगी हैं मनीषा शर्मा। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। जयपुर में पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों के अखिल भारतीय सम्मेलन का हुआ समापन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में पुलिस के समक्ष चुनौतियां और आंतरिक सुरक्षा पर हुई चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 से 10 जनवरी तक करेंगे गुजरात का दौरा। वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट और vibrant Gujarat global trade show का करेंगे शुभारंभ। शीर्ष वैश्विक कंपनियों के सीईओ के साथ भी करेंगे बैठक। पश्चिम बंगाल में ईडी टीम पर हमले के आरोपी टीएमसी नेता शेख शाहजहां को लेकर भाजपा आक्रामक। राज्यपाल से मिले पश्चिम बंगाल भाजपा अध्यक्ष सुकांत मजूमदार। प्रदेश में बिगड़ती कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर तत्काल निर्णायक कार्रवाई करने की की मांग। अयोध्या में 22 जनवरी को होने जा रहे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियां जोरों पर। श्री राम मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा ने मंदिर मार्ग, गेट और श्रद्धालुओं के लिए बनाई गई कैनोपी समेत निर्माण कार्यों का किया निरीक्षण। कहा, अंतिम चरण में है तैयारियां। छिटपुट घटनाओं के बीच बांग्लादेश में आम चुनाव के लिए हुआ मतदान। विपक्षी दलों के बहिष्कार के बीच 300 सीटों के लिए मैदान में 1970 उम्मीदवार। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किया मतदान। कहा, भारत हमारा भरोसेमंद दोस्त। दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में शीतलहर का कहर जारी। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और राजस्थान में ठंड की भीषण स्थिति बने रहने का अनुमान। और मुंबई में आज खेले जाने वाले दूसरे महिला टी ट्वेंटी मुकाबले में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होगी भिड़ंत। पहला मुकाबला जीत चुकी भारतीय टीम की सीरीज अपने नाम करने की होगी कोशिश।
जयपुर में पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों के अखिल भारतीय सम्मेलन का समापन हो गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में पुलिस के समक्ष चुनौतियाँ और आंतरिक सुरक्षा पर विस्तार से चर्चा हुई। तीन दिवसीय सम्मेलन में साइबर अपराध, पुलिस व्यवस्था में प्रौद्योगिकी, आतंकवाद विरोधी चुनौतियाँ, वामपंथी उग्रवाद, जेल सुधार और आंतरिक सुरक्षा जैसे मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया। नए आपराधिक कानूनों के कार्यान्वयन के लिए रोडमैप भी सम्मेलन के प्रमुख एजेंडे में शामिल था। इसके अलावा पुलिस व्यवस्था और सुरक्षा में भविष्य के विषयों जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डीप फेक जैसी नई प्रौद्योगिकियों द्वारा उत्पन्न चुनौतियों और उनसे निपटने के तरीकों पर भी चर्चा हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 8 से 10 जनवरी तक गुजरात दौरे पर रहेंगे। प्रधानमंत्री वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन के दसवें संस्करण का उद्घाटन करेंगे। इस बार वाइब्रेंट गुजरात समिट की theme gateway to the future है। प्रधानमंत्री vibrant Gujarat global trade show का भी उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा प्रधानमंत्री शीर्ष वैश्विक कंपनियों के सीईओ के साथ बैठक करेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री गिफ्ट सिटी में ग्लोबल फिनटेक लीडरशिप फोरम में प्रमुख व्यापारिक नेताओं के साथ बातचीत भी करेंगे। वर्ष 2003 में तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व में आयोजित वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट आज समावेशी विकास और सतत विकास के लिए पेशेवर जुड़ाव, ज्ञान साझा करने और रणनीतिक साझेदारी के लिए सबसे प्रतिष्ठित वैश्विक मंचों में से एक बन गया है। वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का दसवां संस्करण 10 से 12 जनवरी तक गांधीनगर में आयोजित किया जा रहा है। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह 9 जनवरी को जम्मू कश्मीर का दौरा करेंगे। इस दौरान वो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के व्यापक विकास के लिए समीक्षा बैठक करेंगे। साथ ही विकसित भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर में ई बस सेवा को फ्लैग ऑफ करने के साथ विभिन्न विकास कार्यों का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। इस दौरान वो नियुक्ति पत्रों का वितरण भी करेंगे।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 8 जनवरी को लंदन, यूनाइटेड किंगडम की दो दिवसीय यात्रा पर रवाना होंगे। यात्रा के दौरान रक्षा मंत्री अपने समकक्ष ग्रांट शाप्स के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे। उनसे रक्षा, सुरक्षा और औद्योगिक सहयोग के व्यापक मुद्दों पर चर्चा होने की उम्मीद है। राजनाथ सिंह की ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक से मुलाकात करने और विदेश, राष्ट्रमंडल और विकास मामलों के मंत्री डेविड कैमरन के साथ बैठक करने की भी उम्मीद है। राजनाथ सिंह वहां भारतीय समुदाय से भी मुलाकात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में लक्षद्वीप का दौरा किया, जिसके बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर लक्षद्वीप दौरे की कुछ तस्वीरें साझा की, जिसने लोगों को काफी आकर्षित किया। तस्वीरें सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुई। इसी बीच कुछ मशहूर हस्तियों ने भी लोगों से लक्षद्वीप घूमने की अपील की है। इनमें अक्षय कुमार, जॉन अब्राहम, सचिन तेंदुलकर सहित कई मशहूर हस्तियां शामिल हैं। इस बीच मालदीव के कुछ नेताओं की ओर से विवादित टिप्पणियों को लेकर भी सोशल मीडिया पर सेलिब्रिटीज ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं। अक्षय कुमार ने एक्स पर लिखा, मालदीव की प्रमुख हस्तियों की ओर से भारतीयों पर घृणित और नस्लवादी टिप्पणियां की गई हैं। आश्चर्य इस बात का है कि वो ऐसा उस देश के लिए कह रहे हैं जो उन्हें सबसे अधिक संख्या में पर्यटक भेजता है। हम अपने पड़ोसियों के प्रति अच्छे हैं, लेकिन हमें ऐसी बिना किसी वजह से नफरत क्यों बर्दाश्त करनी चाहिए। मैंने कई बार मालदीव का दौरा किया है और हमेशा इसकी प्रशंसा की है, लेकिन अपनी गरिमा पहले है। आइए हम भारतीय द्वीपों को पर्यटन के लिहाज से अपनाएं और अपने देश के पर्यटन का समर्थन करें। मालदीव के कुछ मंत्रियों द्वारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भारत विरोधी टिप्पणियां की गई, जिसके बाद से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक्सप्लोर इंडिया अना इनलैंड ट्रेंड करने लगा, जिसके बाद मालदीव सरकार ने मालदीव की मंत्री मरियम शिउना और बाकी मंत्रियों से ऐसी बयानबाजी से बचने की सलाह दी है। मालदीव सरकार ने बयान जारी कर कहा कि यह उनकी व्यक्तिगत राय है। मंत्री की टिप्पणी मालदीव सरकार के विचारों का प्रतिनिधित्व नहीं करती है।
मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अपमान करने वाली मोहम्मद मुइज्जू सरकार में मंत्री की आलोचना की है। उन्होंने एक्स पर लिखा, मालदीव की सरकार की एक मंत्री ने एक प्रमुख सहयोगी देश जो कि हमारी सुरक्षा और समृद्धि के लिए जरूरी है, के प्रमुख के लिए किस तरह की भद्दी भाषा का इस्तेमाल किया है। मोहम्मद मुइज्जू की सरकार को इस बयान से अपने आप को अलग कर लेना चाहिए और भारत को ये बताना चाहिए कि ये हमारी सरकार सरकारी नीति नहीं है। केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने कहा कि लक्षद्वीप में पर्यटन की दृष्टि से संभावनाएं हैं। उन्होंने कहा कि केरल से लक्षद्वीप की कनेक्टिविटी है, लेकिन बेहतर हवाई कनेक्टिविटी के प्रयास किए जा रहे हैं।
लक्षद्वीप ऐसा एक प्रांत है, टूरिज्म दृष्टिकोण से पोटेंशियल है और समुंदर के साथ जितने भी एडमिनिस्ट्रेटर बहुत अच्छे तरीके से भारत सरकार के द्वारा उनके नेतृत्व में काम हो रहे। अभी भी प्रधानमंत्री जी भी लक्षद्वीप विजिट किया है। एक ही मुद्दा है, ठीक तरीके से एयरपोर्ट हो, उसके लिए भी भारत सरकार अच्छे उधर एयरपोर्ट के लिए बहुत प्रयास करे। एक केरला से कनेक्टिविटी है, फिर भी एयर कनेक्टिविटी के लिए बहुत प्रयास करें।
इसी बीच केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने भी भारतीय द्वीपों को लोगों को घूमने की सलाह दी है। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने भारतीय द्वीपों में अंडमान और निकोबार, गोवा और लक्षद्वीप में पर्यटन की अपार संभावनाओं का जिक्र किया है। उन्होंने अपने देश के सभी युवाओं, यात्रा के प्रति रुचि रखने वालों से आग्रह किया है कि वो पहले अपने देश की जगहों को देखें, अपनी भूमि की सुंदरता और विविध संस्कृति को घूमें और विविध व्यंजनों का लुत्फ उठाएं। पश्चिम बंगाल में प्रवर्तन निदेशालय पर हमले में पुलिस ने एफआईआर तो दर्ज की है, लेकिन इस मामले में अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। तो वहीं राज्य में ईडी पर हुए हमले के बाद राजनीति गरमाई हुई है। पश्चिम बंगाल भाजपा अध्यक्ष और सांसद सुकांत मजूमदार ने राज्यपाल सीवी आनंद बोस से मुलाकात की और पश्चिम बंगाल में बिगड़ती कानून व्यवस्था की स्थिति पर चिंता व्यक्त की। उन्होंने इस संबंध में राज्यपाल को पत्र भी सौंपा और मामले पर तत्काल कार्रवाई करने की अपील की है।
भाजपा के आईटी सेल प्रमुख अमित मालवीय ने एक बार फिर पश्चिम बंगाल में ईडी अधिकारियों पर हमले के संबंध में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर निशाना साधा है। अमित मालवीय ने एक फोटो शेयर करते हुए लिखा है कि ईडी ने खतरनाक अपराधी और ममता बनर्जी और उनके भतीजे अभिषेक के भरोसेमंद गुर्गों में से एक शेख शाहजहां के लिए लुकआउट नोटिस जारी किया है। वो अन्य अपराधों के अलावा बड़े पैमाने पर उस राशन घोटाले में वांछित है जिसमें बंगाल में सबसे गरीब लोगों के लिए खाद्य आपूर्ति एक दशक से अधिक समय तक खुले बाजार में बेची गई थी। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने पश्चिम बंगाल के डीजीपी को शेख शाहजहां को तुरंत गिरफ्तार करने और आतंकी संगठनों के साथ उसके संबंधों की जांच करने का आदेश दिया है। लेकिन संदेश खाली का डॉन होने का दावा करने वाला शाहजहां फरार है। ममता बनर्जी, जो पश्चिम बंगाल की गृह मंत्री भी हैं, ये ममता उनके संरक्षण के बिना संभव नहीं था। अपराधियों को बचाने का ममता का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। बोगतुई नरसंहार के तुरंत बाद ममता बनर्जी अपनी आधिकारिक कार में आरोपी अनुब्रतो मंडल के साथ घूमती हुई नजर आई थी। इसमें कोई संदेह नहीं है कि शेख शाहजहां भी जहां भी हो उनके संरक्षण में ही हो, लेकिन जैसे वो अनुब्रतो को नहीं बचा सकी, ठीक वैसे ही वो शाहजहां को भी नहीं बचा पाएंगी। अपराध पर बना उसका खून से लथपथ साम्राज्य ढह रहा है और केंद्रीय एजेंसियों को सौंपने का निर्देश ममता बनर्जी को इस लिहाज से दे देना चाहिए। वहीं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बंगाल में ईडी पर हुए हमले पर कहा है कि बंगाल में लोकतंत्र समाप्त हो गया है। बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी लोकतांत्रिक नहीं होकर तानाशाह की भूमिका में है।
पश्चिम बंगाल में मैं कल भी कहा, आज भी कह रहा हूं कि बंगाल में लोकतंत्र समाप्त हो गया है। बंगाल में संघीय ढांचा समाप्त हो गया है। बंगाल की मुख्यमंत्री लोकतांत्रिक नहीं होकर के वो डिक्टेटर की भूमिका में है और अपने को समझती है कि ये भारत से कटा हुआ है। ये किम जोंग की तरह ट्रीट करती है कोरिया के प्रेसिडेंट की तरह।
उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आनंद भवन स्थित अनाथालय के मामले में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने संज्ञान लिया है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी का एक ट्वीट साझा करते हुए लिखा है कि प्रयागराज में आनंद भवन परिसर में जहां आपके नेता राहुल गांधी प्रयागराज प्रवास के दौरान आराम करते थे और चुनाव अभियान के दौरान ऊर्जा ग्रहण करते थे, वही गांधी परिवार द्वारा चलाए जा रहे बगैर लाइसेंस के अनाथ आश्रम में किशोर और अनाथ लड़कियों के बाथरूम में दरवाजे नहीं लगाए गए थे। अनाथ बच्चियों को परिवारों में गोद नहीं दिया जाता था। विदेशी फंडिंग भी आती थी। यह सब मेरे द्वारा किए गए एनसीपीसीआर के निरीक्षण में उजागर हुआ। साथ ही उन्होंने बताया कि कैसे निरीक्षण के बाद एफआईआर दर्ज की गई। प्रियंक कानूनगो ने कहा कि इस देश, इससे देश की बदनामी नहीं हुई, बल्कि कांग्रेस पार्टी और गांधी खानदान का सच उजागर हुआ है। चिल्ड्रंस नेशनल इंस्टीट्यूट का गठन भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने किया था। वहां अनाथ बच्चियों को रखा जाता था। 17 से 29 साल तक की लड़कियां यहां रखी गई थीं। प्रियंक कानूनगो ने अपने निरीक्षण के बाद आदेश दिया था कि बाथरूम में दरवाजे लगाए जाएं। वहां रह रही बच्चियों की असुरक्षा का मामला भी सामने आया था। डीएम के सामने भी ये मामला आया था। फिर लड़कियों को दूसरे सुरक्षित स्थान पर स्थानांतरित किया गया था।
एनसीपीसीआर ने पिछले सात आठ सालों में लगातार बच्चों का अलग अलग प्रकार से शोषण करने वाले संगठनों पे, संस्थाओं पे, व्यक्तियों पे सख्त कार्रवाई की है। इसमें उनकी पार्टी के नेता राहुल गांधी द्वारा इलाहाबाद में चलाया जा रहा वो ऑर्फनेज भी शामिल है, जहां किशोर अवस्था की लड़कियों को रखा गया था। लड़कियों के बाथरूम में दरवाजे नहीं लगाए गए थे, विदेशी फंडिंग आती थी, अनाथ बच्चियों को परिवारों में गोद नहीं दिया जाता था और इनके नेता राहुल गांधी वहां पे रेस्ट करने के लिए और री एनर्जाइज करने के लिए खुद को जाया करते थे।
भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने इंडी गठबंधन की आलोचना की है। उन्होंने विपक्षी गठबंधन पर टिप्पणी करते हुए कहा कि इस गठबंधन के साथी मोदी हटाओ से ज्यादा कांग्रेस घटाओ की मानसिकता लेकर कहते हैं कि बंगाल, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, केरल में कांग्रेस नहीं चाहिए।
इस गठबंधन में साथी है वो मोदी हटाओ से ज्यादा कांग्रेस को घटाओ, इस प्रकार की मानसिकता लेकर कहते हैं बंगाल में कांग्रेस नहीं चाहिए, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस नहीं चाहिए, महाराष्ट्र में कांग्रेस नहीं चाहिए, केरल में कांग्रेस नहीं चाहिए।
केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला सागर परिक्रमा के 11वें चरण के तहत आज ओडिशा के गोपालपुर बंदरगाह पहुंचे, जहां वो मछुआरा समुदाय के लोगों से मिलकर उनके मुद्दों के बारे में उन्होंने जानकारी ली। इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि मछुआरा समुदाय के उत्थान के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई पहल ऐतिहासिक है। उनकी यात्रा का उद्देश्य गुजरात, ओडिशा, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल के समुद्री क्षेत्र में रहने वाले मछुआरा समुदाय के बीच जागरूकता पैदा करना है। उन्होंने कहा कि ओडिशा के बाद वो जागरूकता फैलाने के लिए पश्चिम बंगाल जाएंगे।
सागर परिक्रमा के इस ग्यारहवें चरण में हम आज भगवान जगन्नाथ जी की पावन धरती ओडिशा के गोपालपुर पोर्ट से हम आज इस पावन धरती को स्पर्श किया। हम विशाखापट्टनम से बाय बोट इधर आए। यहाँ के मछुआरे समाज के कुछ आगेवानों ने मिलकर हमें यहाँ की ज़रूरतों के बारे में ज्ञापन भी दिया है। मुझे ये बड़ी खुशी हुई कि यहाँ दूर दराज के गांव में रहने वाले मछुआरे को किसान क्रेडिट कार्ड पहुंचाने का काम स्थानीय तंत्र के द्वारा हो रहा है। ये मेरे लिए प्रसन्नता का और संतोष का विजय विषय है। आज से मैं पूरे उड़ीसा के कोस्टल बेल्ट में घूमने वाला हूँ तीन दिन के लिए और मछुआरे समाज के जुदे जुदे गांवों में जाकर उन लोगों से मिलके उनकी बातें समझने का प्रयास करने वाला हूँ।
भारतीय वायुसेना ने पहली बार कारगिल एयर स्ट्रिप पर सफलतापूर्वक नाइट लैंडिंग की है। वायुसेना ने यहां पर रात के समय कारगिल एयर स्ट्रिप पर C one thirty J super Hercules विमान को लैंड करवाया है। भारतीय वायुसेना ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो साझा कर ये जानकारी दी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि गोरखपुर में रामगढ़ ताल के प्रमुख पर्यटन केंद्र बनने के बाद अब इस ताल से जुड़ने वाले महत्वपूर्ण गोड़धोइया नाला के पुनरुद्धार का कार्य शुरू हो चुका है। इससे गोरखपुर के उत्तरी क्षेत्र में रहने वाले लगभग साढ़े तीन लाख से अधिक की आबादी को सीधा लाभ होगा।
रामगढ़ ताल जो पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख टूरिज्म का स्पॉट बन चुका है, तो सबसे महत्वपूर्ण नाला इसके साथ जुड़ता है वह है गोड़धोवा नाला। गोड़धोवा नाले के कार्यक्रम के साथ वर्तमान में कार्य प्रारंभ हो चुका है। गोरखपुर के उत्तरी क्षेत्र के जल निकासी की समस्या का समाधान करने का भी कार्य हो रहा है। गोरखपुर के उत्तरी क्षेत्र में निवास करने वाली लगभग साढ़े तीन लाख से अधिक की आबादी को सीधे लाभ होगा। सत्रह से अठारह वार्ड ऐसे हैं जिनके जल निकासी का एक बेहतर माध्यम भी मिलेगा।
और आइए अब आपको लिए चलते हैं प्रभु श्री राम की नगरी श्री अयोध्या धाम में।
अयोध्या राम मंदिर निर्माण समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्रा ने मंदिर में चल रहे निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया। निरीक्षण के बाद नृपेंद्र मिश्रा ने बताया कि मंदिर मार्ग की तैयारी, मंदिर मार्ग पर लगे गेट, श्रद्धालुओं के लिए बनाई गई कैनोपी का जायजा उन्होंने लिया। उन्होंने कहा कि यहाँ की तैयारी लगभग अपने अंतिम चरण पर है।
जो हमारे श्रद्धालु यहाँ पर चलेंगे उनके लिए पैदल चलने के लिए धूप वर्षा इसके लिए राहत क्या हो, तो जो कैनपी बनाई गई है उस कैनपी को जो है वो तैयार किया गया है ऑलरेडी, उसको देखा। और जैसा कि आप सभी यहाँ पर चित्र ले रहे होंगे कि ये स्कैनर का बिंदु है, यहाँ पर वो अपने सामान को स्कैन कराएगा, स्कैन करा के वो पीएफसी को जाएगा तो उसको जो है वो पूरा करेगा। आगे हमने यहाँ पर फ्रिस्किंग का एरिया भी देखा है, जहाँ की फ्रिस्किंग होगी वो अंतिम सिक्योरिटी चेक है। और मैं यह पूरी तरीके से आश्वस्त हूँ कि अगले एक सप्ताह में यहाँ से श्रद्धालु जो भी आएगा उसको जाने में पूरी पूरी सुविधा होगी। यह अवश्य है कि कुछ काम उस समय भी चल रहा होगा, लेकिन उस कार्य को हम लोग रात्रि में करेंगे और दिन में हम लोग श्रद्धालुओं की जो सुविधा है उसका ध्यान रखेंगे।
साधु संत अयोध्या में हो रहे विकास कार्यों से भी काफी खुश हैं। अयोध्या में आ रहे बदलावों पर कुछ साधु संतों से बात की हमारी संवाददाता रमा त्यागी ने।
श्री राम के बाल रूप के प्राण प्रतिष्ठा से जो संत लोग हैं उनमें भी हर्ष का माहौल है, बेहद उत्साहित हैं। आप बताइए सर, आ, क्या वजह है इतनी खुशी की? बाल रूप की आ, जो उनकी प्रतिष्ठापना है उसका महत्व हम आपसे जानना चाहेंगे।
बहुत अच्छा लग रहा है। साढ़े पाँच सौ साल बाद जो है, साढ़े पाँच सौ साल हो गया विवाद, अब जा खत्म होगा। प्रधानमंत्री योगी आदित्यनाथ जी बढ़िया जो है, अच्छा सबको अच्छा लग रहा है। सारे जितने महात्मा हैं सब खुश हैं।
उत्साह तो ये समझिए कि विश्व का, पूरे विश्व का उत्साह है। हाँ, ये हमारे एक हजार बरिस का इंतजार पूरा हुआ है। हाँ, तो बड़े हम लोग बहुत आनंद पूर्वक इसको मनाएँगे। हाँ, बड़े प्यार से बहुत हम भगवान आए हैं हमारे दर्शन देने के लिए, तो दर्शन करेंगे हम लोग।
हम लोगों को भी तो वही उत्साह है। 500 साल का पुराना जो है कि वो आज वो दिन मिल रहा है हम लोगों को, तो इसको तो हम लोग जो है बहुत ही उत्साह से उसका इंतजार कर रहे हैं हम लोग 22 तारीख का।
बाईस जनवरी को यहाँ भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी। वो समय है साढ़े ग्यारह बजे का। साढ़े ग्यारह बजे भगवान को मंदिर में विराजमान किए जाएंगे और उनके सब भव्य दर्शन होंगे, भव्य भंडारा चलेगा। ये पूरी अयोध्या नगरी में भव्य भंडारा चलेगा। सब अयोध्या में राम कथा भी चलेगी। सब मंदिरों में भगवान के राम भजन कीर्तन चल रहे हैं और चलेंगे।
बहुत खुशी है, बहुत खुशी है। हमारे श्री राम जो है इतने वर्षों तक टेंट में पड़े हुए थे, कुछ नहीं हो पाया, लेकिन हमारे यो, जो योगी सरकार है, मोदी सरकार है, इन्होंने बहुत सुंदर काम किया है। और यह अयोध्या भगवान श्री राम की थी, है और रहेगी। भगवान श्री राम आज के नहीं हैं, अनादि से हैं।
बहुत ही प्रतीक्षा के बाद ये मौका आया है। कितना बड़ा योगदान इसमें संतों का भी रहा है।
इसमें संतों का बहुत योगदान था और हम लोग को इतनी खुशी है कि हमारे लाला पहले तंबू उसमें रखते थे और मोदी जी के और योगी जी के विकास के वजह से ये पूरा इतना बढ़िया मंदिर बन रहा है और पूरा विश्व इसके बारे में खुश है और पूरा हिंदुस्तान, पूरा विश्व के लोग आने वाले हैं यहाँ पर।
क्या वजह है आप चित्रकूट से पदयात्रा करके?
ये भगवान यहाँ आए हुए हैं, इसलिए हम उनकी खुशी में कि जो है कि भगवान हमारे 500 साल में फिर से दोबारा से यहाँ स्थापित हो रहे हैं।
और इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें कि एक्स पर भारत विरोधी आपत्तिजनक टिप्पणी के मामले में मालदीव की सरकार ने तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया है। ये इस वक्त की बड़ी खबर है। मालदीव के युवा मंत्रालय में कार्यरत मरियम शिउना और मलाशा शरीफ को प्रधानमंत्री मोदी पर की गई आपत्तिजनक टिप्पणियों के बाद निलंबन का सामना करना पड़ा। मालदीव की मीडिया रिपोर्टों ने शिउना शरीफ और युवा मंत्रालय के एक अन्य उप मंत्री महजूम माजिद के निलंबन की पुष्टि की है। मालदीव के विदेश मंत्रालय ने अपने बयान में कहा कि उसे विदेशी नेताओं और उच्च पदस्थ व्यक्तियों के खिलाफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपमानजनक टिप्पणियों की जानकारी है। बांग्लादेश में बारहवें संसदीय चुनावों के लिए मतदान पूरा हो गया है। 300 सीटों के लिए 1970 उम्मीदवार मैदान में उतरे। 18 करोड़ की आबादी वाले इस देश में 300 सांसदों और अगली सरकार के लिए चुनाव हो रहा है। प्रधानमंत्री शेख हसीना ने ढाका में अपने मत का प्रयोग किया। सत्तारूढ़ पार्टी अवामी लीग अपने चौथे कार्यकाल के लिए दो सौ छियासठ सीटों पर चुनाव लड़ रही है, जबकि शेष सीटों पर यह अपने गठबंधन के साझेदारों को इसने उतारा है। शेख हसीना के नेतृत्व वाली अवामी लीग 2009 से सत्ता में है। इसी के साथ समाचार में अभी के लिए इतना ही। आपने देखा DDNews का विशेष सांकेतिक भाषा समाचार। मुझे और मेरी सहयोगी मनीषा शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।